हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेरे SJCam SJ6 Legend के रिव्यू में। 2 साल हो गए मुझे इसको यूज़ करते हुए। मार्च 2019 में मैंने इसे मंगाया था और अब बहुत सारे सिचुएशन, हर एक सिचुएशन, व्लॉगिंग, motovlog, हर एक चीज़ पे इसको टेस्ट करने के बाद ये रहा मेरा इसका रिव्यू। रिव्यू में चलने से पहले आपको एक फास्ट अनबॉक्सिंग दिखा देता हूँ जो मैंने इसको किया था 2019 मार्च में। चलिए वो देख लीजिए आप।
तो आराम से स्लाइस करते हैं क्योंकि I don't want to damage the package. तो ओके, नाइफ़ का काम ख़त्म हो गया। अब चलिए, ये रहा हमारा। अब इसको स्लाइड कर देते हैं, इसको रखते हैं साइड में, और ये बाहर आ रहा है इस तरीके से। आजा आजा, मैं हूँ प्यार तेरा। कॉपीराइट मत लगा देना कोई भी, बस लिरिक्स ही है। ओके, तो ये रहा मेन प्रोडक्ट मेरा SJCam SJ6 Legend। Waterproof casing के अंदर है, तो इसको निकाल दिया जाए। वाह, तो ये है मेरा SJCam SJ6 Legend। 2 inch का टच स्क्रीन डिस्प्ले है, micro USB interface, micro SD इधर लगेगा, सेकेंडरी डिस्प्ले इधर है, कैमरा इधर है, यहाँ पे 3 इंडिकेशन लाइट्स है, पावर ऑन ऑफ का स्विच इधर है, सेटिंग्स का स्विच इधर है, ऊपर रिकॉर्ड का बटन है। तो इसको भी रखते हैं साइड में इधर, और फिर देखते हैं और क्या क्या है। तो ये वाटरप्रूफ केसिंग आपने देखा, ये माउंट है, और क्या क्या है देखा जाए तो इसके अंदर तो यूज़र मैनुअल और एक perimeter case, handle bar mount और एक और दो स्टिकी टेप माउंट्स, दो 3M का स्टिकी टेप मतलब डबल साइडेड टेप। बहुत सारे माउंट्स दिए हुए हैं आपको, बहुत सारे माउंट्स दिए हुए हैं, आपको जैसा जहाँ ज़रूरत पड़े आप यूज़ कर सकते हैं। और एक वाटरप्रूफ केस भी दिया हुआ है, तो इसको वापस इसके अंदर रख देते हैं। काफ़ी अच्छा है। Thank you SJCam for ये सारी एक्सेसरीज पहले से प्रोवाइड करने के लिए। इस साइड और भी एक्सेसरीज है, तो ये केबल कनेक्शन है, माइक्रो USB नहीं, ये कुछ और है शायद। एंड इधर दो और स्टिकी टेप है और भी बहुत सारे माउंट्स हैं। और ये लेंस कवर है, आपका लेंस स्क्रैच नहीं हो इसलिए, तो कीप it safe. ये रहा सारा प्रोडक्ट। अब इस एक्सटर्नल माइक्रोफोन के अंदर चलते हैं प्लीज़। तो ये हमने हटा दिया और ये है एक्सटर्नल माइक्रोफोन हमारा।
तो देख लिया आपने इसका अनबॉक्सिंग। इसमें कुछ एक्सेसरीज भी मैंने मंगाए, जैसे अनबॉक्सिंग में आपने देखना, ये एक्सटर्नल माइक्रोफोन, ये एक्सटर्नल Battery Charger जिसमें 2 बैटरी चार्ज हो सकती है, और इसका एक एक्स्ट्रा बैटरी ताकि मैं कंटिन्यूस रिकॉर्ड कर पाऊँ, मुझे बैटरी चार्ज करने के लिए वेट ना करना पड़े। एक बैटरी चार्ज रहता है, एक बैटरी यूज होता है, then I can swap it and charge it with this charger. तो इस तरीके से मैं इसको कंटिन्यूसली यूज़ कर सकता हूँ। अब चलते हैं इसके रिव्यू में, और रिव्यू शुरू करते हैं इसकी सबसे पहली खामी के साथ, जो है इसका ऑडियो रिकॉर्डिंग। इसका external microphone and internal microphone दोनों बहुत ही घटिया है, काफ़ी ख़राब साउंड रिकॉर्ड होता है। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने एक्सटर्नल माइक्रोफोन के ऊपर ये डेड कैट यानी कि विंड ब्लास्ट से बचाने के लिए लगा रखा है, फिर भी काफ़ी ही घटिया ऑडियो रिकॉर्ड होता है। इसका एक सैंपल मैं आपको दिखा देता हूँ, जब मैंने ये ख़रीदा था और motovlog के लिए यूज़ करने की कोशिश की थी, तो ये देख लीजिए सैंपल कैसा ये ऑडियो रिकॉर्ड होता है। तो आपने देखा सब कुछ रिकॉर्ड करता है ये सामने का, बस आपकी आवाज़ ही रिकॉर्ड नहीं करता है एकदम। आप इसको बिल्कुल भी motovlog के लिए इस माइक को यूज़ नहीं कर सकते मेरे हिसाब से। बहुत सारे सॉल्यूशन अवेलेबल है यूट्यूब पे, लोगों ने बताया, मैंने सब कुछ ट्राई कर लिया, किसी भी सॉल्यूशन से इसका अच्छा ऑडियो क्वालिटी मुझे नहीं मिल पाया है। तो मेरे हिसाब से इसका ऑडियो रिकॉर्डिंग तो सबसे ख़राब पार्ट है उस चीज़ के लिए। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं, इसके एक्सटर्नल माइक्रोफोन के कारण अगर आप इसको ख़रीदना चाह रहे हैं तो मत ख़रीदिए।
मैं क्या करता हूँ, मैं एक अलग एक डिवाइस यूज़ करता हूँ ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए। जैसे अभी मैं कर रहा हूँ, इस फ़ोन में मैंने माइक कनेक्ट किया हुआ है और यहाँ मैंने माइक लगाया हुआ है, उससे ये ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है। अगर आप उस तरीके से motovlog करेंगे तो आप ऑडियो भी अच्छा रिकॉर्ड कर सकते हैं एंड व्लॉगिंग काफ़ी अच्छा होगा। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मेरे motovlog जो मैंने इससे बनाए हैं, आप देख सकते हैं। अब चलते हैं इसके थोड़ी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स पे। एक और प्रॉब्लम जो मुझे इसमें आता है कि जब भी मैं इसका बैटरी स्वैप करता हूँ, जैसे अभी इसमें एक बैटरी लगा हुआ है और मैं उस बैटरी को निकाल के ये बैटरी लगाऊंगा, तो इसका डेट एंड टाइम वापस प्रोडक्शन के टाइम का डेट एंड टाइम पे चला जाता है, जिसके वजह से जो फाइल रिकॉर्ड्स होते हैं उसका नेमिंग में काफ़ी मिक्सअप हो जाता है। तो जब भी मैं उसको अपने लैपटॉप पे ट्रांसफ़र करता हूँ तो मुझे उसको सॉर्ट करने के लिए टाइम देना पड़ता है कि कौन सा पहला वीडियो रिकॉर्ड हुआ था, कौन सा सेकंड, कौन सा थर्ड, उसमें आपका टाइम जाता है। उससे बचने के लिए आपको क्या करना होगा कि हर बार जब भी आप बैटरी स्वैप कर रहे हैं बैटरी, तो आपको इसमें आराम से थोड़ा टाइम दे के डेट एंड टाइम चेंज करना होगा। बट motovlog करते हुए वो आप कर नहीं सकते, तो वो एक खामी है। आपको टाइम देना पड़ता है कि इसके वीडियोस को सॉर्ट करने के लिए जब आप एडिटिंग में जाते हैं। ये एक छोटी सी खामी है। एक बड़ी खामी हो गई इसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग, और इसका ऑडियो स्टेरियो में भी रिकॉर्ड नहीं होता है, मोनो रिकॉर्डिंग होती है। एंड दूसरा इसका फाइल सॉर्टिंग, जो इसका डेट एंड टाइम सेव नहीं होता है और बैटरी चेंज करने के साथ साथ वो पीछे चला जाता है। ये इसकी दो खामियां मुझे लगी है। अब आते हैं इसकी खासियत पे। At a price of around 8,500 to 10,000 ऐसा एक्शन कैमरा मिलना मुश्किल है जो इतना अच्छा स्टेबलाइजेशन के साथ वीडियो क्वालिटी अच्छा दे पाए। तो वीडियो क्वालिटी के लिए आप इसको ज़रूर खरीद सकते हैं। मैं इसको 2K at 30 FPS पे रिकॉर्ड करता हूँ, क्योंकि उसके साथ आपको वाइड एंगल प्लस स्टेबलाइजेशन दोनों मिल जाता है। आप उसमें क्रॉपिंग भी कर सकते हैं जब आप एडिट कर रहे हैं, क्योंकि 2K में है। मैं अपना सारा वीडियो 1080p पे पोस्ट करता हूँ, तो इसमें आराम से क्रॉपिंग भी किया जा सकता है वाइड एंगल में विदाउट लूजिंग एनी क्वालिटी। और आप इसका टच स्क्रीन भी काफ़ी अच्छा है। और एक चीज़ है कि जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने इसका वाटरप्रूफ केस के साथ मैंने माइक्रोफोन कनेक्ट कर रखा है, मैंने यहाँ होल कर रखा है इसमें, तो वाटरप्रूफ केस का वैसे कोई यूज़ रहा नहीं, क्योंकि आप मोस्टली अगर motovlog कर रहे हैं, बारिश में बहुत ही कम लोग motovlog करते हैं, तो वाटरप्रूफ केस को मैंने इसके लेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए इसमें होल कर दिया। या आप देख सकते हैं माइक्रोफोन कनेक्ट करने के लिए ये माइक कनेक्ट मैंने बस ऑडियो जो मेरा अलग से रिकॉर्ड हो रहा है उसके साथ सिंक करने के लिए मैंने इस माइक को लगा रखा है, ताकि जो भी हल्का सा ऑडियो से मैं सिंक कर सकूँ। That's it. इस माइक को अनयूजेबल है। तो यही है मेरी शॉर्ट एंड सिंपल रिव्यू। अगर आप इसको वीडियो क्वालिटी के लिए ख़रीदना चाहते हैं तो ज़रूर ख़रीदिए। इसका जो बैक स्क्रीन है वो आपको हेल्प कर देता है कि कितना रिकॉर्डिंग टाइम हो चुका है एंड कितना रिकॉर्डिंग टाइम अभी बचा है। काफ़ी आराम से अगर मैं इसको ऑन करता हूँ अभी तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये स्क्रीन ऑन हो गया है एंड ये रिकॉर्डिंग चालू हो गया है यहाँ पे। तो अभी आप इसको मैं रिकॉर्डिंग पॉज कर देता हूँ एंड काफ़ी आराम से ये सारे बटन्स दब जाते हैं, आराम से ये रिकॉर्ड होने लगता है। तो ये जो बैक स्क्रीन है ये काफ़ी हेल्प करता है। जब भी मैं ऐसे vlog कर रहा हूँ तो मुझे बैटरी परसेंटेज, कितना मेमोरी बचा है एंड कितना टाइम हो गया रिकॉर्डिंग का, वो मुझे दिखा देता है। आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं, बट मेरे लिए ये काफ़ी हेल्पफुल है। ये SJCam Legend में ही आता है। तो अनटच स्क्रीन के लिए यहाँ पे ये केस है, हम इसको टच स्क्रीन भी कर सकते हैं, आराम से यूज हो जाता है। और यहाँ पे आप नीचे यहाँ वीडियो क्वालिटी मैं 2K 30 FPS पे इसको रिकॉर्ड करता हूँ ताकि काफ़ी अच्छा वीडियो क्वालिटी मिल सके। कलर काफ़ी अच्छा है इसके वीडियो का। बस that's it, that was my review. Audio quality काफ़ी घटिया, वीडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छा, स्टेबलाइजेशन काफ़ी अच्छा। तो ऑडियो अलग से रिकॉर्ड करिए motovlog के टाइम एंड एनी व्लॉगिंग के टाइम, एंड इसको यूज़ करिए इसके वीडियो क्वालिटी के लिए। और इस सारे चीज़ को आपसे शेयर करने के बाद यही थी मेरी 2 साल यूज़ करने के बाद इसकी रिव्यू। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आप इसको ख़रीद रहे हैं तो, और अगर आपके पास है ये पहले से, तो क्या आप मेरे बात से एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं, नीचे बताइए। अच्छा लगा मेरा ये रिव्यू तो लाइक बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। मेरे काम को और देखना चाहते हैं, motovlog एंड मेरे अलग अलग travel vlogs वो सब देखना चाहते हैं तो नीचे लाल SUBSCRIBE का बटन वो दबा दीजिएगा। एंड मैं आपसे मिलूँगा मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए this is Abhas vlogging out. Hasta la vista, peace out.